नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं अपने YouTube channel Tech Suraj. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Infinix Note 30 5G phone में ऑटोमेटिक Call Recording setting kaise On Kare. जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी Infinix Note 30 5G phone का यूज करते हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड और यूजफुल होने वाली है। गाइज, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। हम आपको सेटिंग के द्वारा बताएंगे कि Infinix Note 30 5G phone में ऑटोमेटिक Call Recording setting kaise On Kare. तो गाइज, उसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा, आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के कॉल पैड को ओपन करना होगा। गाइज, आप अपने फ़ोन की कॉल पैड को ओपन करना। तो चलिए हम आपको यहाँ पे डेमो कराते हैं, हमारी जो कॉल रिकॉर्डिंग ऑटोमेटिक हो रही है या नहीं हो रही है।
देखिए, हम किसी भी नंबर पे कॉल करेंगे, यहाँ पे हमारी जो कॉल रिकॉर्डिंग जो है ऑटोमेटिक नहीं है, हमें इसे रिकॉर्ड करने के लिए यहाँ पे टैप करना होगा। तो गाइस चलिए हम आपको यही ऑटोमेटिक करते हैं। जैसे ही आप किसी को फोन लगाएं जो है आप
ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होने लगे। आप यहाँ पे साइड में देख सकते हो सेटिंग का ऑप्शन है। गाइज, आप सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना, उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ से देखिए आपको एक ऑप्शन मिल रहा है ऑटो कॉल रिकॉर्डर का। गाइज, आप यहाँ से ऑटो कॉल रिकॉर्डर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना, जो कि आपकी, आप किसी भी फ़ोन पर इनकमिंग कॉल हो या आउटगोइंग कॉल हो, आप यहाँ से क्लिक करेंगे तो जो आपकी कॉल ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होने लगेगी। तो चलिए हम आपको डेमो कराते हैं। देखिए हम यहाँ से फिर भी उसी नंबर पर कॉल करेंगे।
देख सकते हो यहाँ पे जैसी हमारी कॉल रिसीव हुई, यहाँ पे हमारी जो ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होने लगी। तो चलिए, तो गाइस आप अपने फोन में कुछ इस प्रकार से automatic call recording setting on करना चाहते हो तो आप
गाइस अगर आप भी Infinix 5G phone में automatic call recording setting on करना चाहते हो तो आप इस प्रकार कर सकते हो। I hope guys आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर किसी दिन नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।